तो आज के क्लास में हम AAI ATC 2023 Shift 2 के पेपर को सॉल्व करेंगे। सेक्शन है मैथमेटिक्स, इन टोटल 30 क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो चलिए अब एक एक करके सारे सवाल बनाते हैं। सबसे पहला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा, डिटर्मिनेंट से सवाल है। थ्री क्रॉस थ्री डिटर्मिनेंट आपको सॉल्व करना है, चार ऑप्शंस आपके पास। कितना समय? मात्र पंद्रह सेकेंड बस। अब कुछ स्टूडेंट्स कहेंगे चीटिंग है सर जी, हमको ऑपरेशंस परफॉर्म करने में, सोचने में समय लगता है, पंद्रह सेकेंड में ये सॉल्व नहीं होगा और आप हो के टाइमर बंद कर रहे हो। हाँ जी, आपसे पंद्रह सेकेंड में सॉल्व नहीं होगा क्योंकि आप यूज़ कर रहे हो मेथड वन, स्टैंडर्ड अप्रोच। अगर स्टैंडर्ड अप्रोच से जाओगे तो कैसे सॉल्व होगा जल्दी? आपको यूज़ करना है tricks and techniques. So method two है ट्रिक्स, और वो ट्रिक क्या है ध्यान से देखना। जब भी चीज़ें ए बी सी में हो, मैंने आपसे क्या कहा था, एमसीक्यू सवालों में आपको सब्स्टिट्यूशंस करने चाहिए। अगर हम सब्स्टिट्यूट करते हैं a is equal to b is equal to c is equal to one, तो ये डिटर्मिनेंट कैसे होगा? सर ये डिटर्मिनेंट सारे के सारे एलिमेंट्स है ना ज़ीरो हो जाएंगे। सही बात, यस। अगर सारे के सारे एलिमेंट ज़ीरो हो जाएंगे तो ये डिटर्मिनेंट का आंसर क्या होगा फिर? सर अगर सारे के सारे एलिमेंट्स ज़ीरो हो गए तो डिटर्मिनेंट का आंसर भी ज़ीरो होगा, और अगर डिटर्मिनेंट का आंसर ज़ीरो है तो अब ऑप्शंस में चेक करो ना कि ए बी सी को अगर वन रखे तो कौन सा ऑप्शन है जो कहता है कि ज़ीरो is the answer. देखो यहाँ पर इसको भी कट पेस्ट कर दिया। अब अगर मैं चेक कर रहा हूँ ऑप्शन ए को तो one into one into one one है, ये है one plus one plus one यानी थ्री, ये ज़ीरो है, ये सही है, और ये है one plus one plus one three again. ठीक है, तो एक ही ऑप्शन है, option C, done and dusted. क्या ये पंद्रह सेकेंड के अंदर सॉल्व नहीं हो सकता था? हो सकता था। ठीक है, तो ऐसे आसान सवालों से समय चुराओ ताकि कठिन सवालों में इन्वेस्ट कर सको। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। Question number two, if a into sine square theta plus b into cos square theta is c, then tan square theta कितना होगा? चार ऑप्शंस आपके पास। बीस सेकेंड में ये भी सॉल्व हो जाता है, कोई कठिनाई वाली बात नहीं है। चलिए, जैसे ही टैन स्क्वायर देखा तो दिमाग में कौन सा ऑपरेशन आया, डिवाइड करना है कॉस स्क्वायर से, बस उसके बाद तो थोड़ा सा कैलकुलेशन और आंसर अपने आप आ जाता है। चेक करो यहाँ पर, अगर आप कह रहे हो option A, then option A is correct because divide by हमने किया कॉस स्क्वायर, तो a tan square theta plus b cos square by cos square, तो यानी ये बी ही बच जाएगा यहाँ पर, and that is equal to c upon cos square, जिसको हम कह सकते हैं c into sec square theta. सही बात। अगर ऐसी बात है तो सर जी टैन स्क्वायर की कहानी चाहिए, सेक्स स्क्वायर तो नहीं चाहिए, हाँ कन्वर्ट कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देख लो a tan square theta plus b that is equal to c times one plus tan square theta. अब रीअरेंज करो, ए टैन स्क्वायर थीटा और यहाँ से ये जो सी टैन स्क्वायर थीटा है वो लेफ्ट हैंड साइड में जाएगा, तो minus c tan square theta होगा, और ये सी और ये जो प्लस बी है इसको राइट हैंड साइड में भेजो तो ये माइनस बी हो जाएगा। ठीक है, टैन स्क्वायर थीटा कॉमन आ गया, और अगर रीअरेंज करके हम चीज़ें लिखें तो c minus b upon a minus c, ये आंसर आएगा, which is there in option A. Easy. तो बहुत ही आसान था ये सवाल भी। अगर Shift 2 के मैथमेटिक्स के सवाल देखें तो 50% के ऊपर इजी टू मॉडरेट है, बट इसका मतलब ये नहीं कि 100% पेपर इजी टू मॉडरेट था। कठिन सवाल भी पूछे गए हैं और अच्छे सवाल पूछे गए हैं। सो अराउंड 5 टू 6 क्वेश्चंस बहुत ही अच्छे सवाल थे, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने, एक और easy, determinant equal to 0 है, बस आपको एक्स की वैल्यू खोजनी है। क्या करोगे? स्टैंडर्ड तरीके से ओपन करोगे रो 1 से तो टाइम लग जाएगा। क्या सैरस टेक्निक का अप्रोच करोगे? अगेन टाइम लग जाएगा। सर जी क्या करें? कॉन्सेप्चुअल क्लास में क्या सिखाया था कि जहाँ पर ज़्यादा जीरोज हो वहाँ से ओपन करना चाहिए डिटर्मिनेंट। सो कॉलम 3 से ओपन करो और देखो 20 सेकेंड के अंदर बन जाना चाहिए, बट मैं आपको दे रहा हूँ 30 सेकेंड, ठीक है। सो टाइम इज अप। आ गया answer. What is the answer? Option B. अब ऑप्शन बी क्यों सही है, ध्यान से देखना। मैं ओपन कर रहा हूँ कॉलम 3 से, तो यहाँ पर 1 इंटू रिस्पेक्टिव कोफैक्टर, यही मेरा डिटर्मिनेंट का आंसर है। सो कोफैक्टर क्या होगा? Minus one to the power I plus J, row 2 column 3, so 2 plus 3 into M two three. तो यहाँ पर ये माइनस एम टू थ्री है, यानी ये माइनस ऑफ हमारा एम टू थ्री क्या होगा, यहाँ से एलिमिनेट कॉलम एलिमिनेट रो जो बच गया है उसका डिटर्मिनेंट, यानी ये हो जाएगा टू एक्स माइनस फोर और ये फोर और ये रहा टू टू, ठीक है। और इसको इक्वेट करना है ज़ीरो से, क्योंकि वो कह रहे हैं डिटर्मिनेंट को हम इक्वेट करेंगे ज़ीरो से। तो यहाँ पर कैलकुलेशन को अच्छे से नोट कीजिएगा कि ये हमारा इक्वेट हो रहा है ज़ीरो से, यानी ये जो हमने अभी डिटर्मिनेंट खोजा है उसको इक्वेट करना है ज़ीरो से, ताकि हमारा फाइनल आंसर आ जाए। तो चलिए अब फाइनल आंसर की तरफ पहुँचते हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं क्रिस क्रॉस टेक्निक से ओपन करेंगे तो two x minus four into two minus four into two eight that is equal to zero. Minus तो चला गया। अब यहाँ पर अंदर का calculation four x minus eight minus eight that is equal to zero, ठीक है। तो ये 4 से कटेगा तो x माइनस ये सिक्सटीन बाई फोर फोर हो जाएगा and therefore x is equal to 4। Done. तो करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन बी। इजी कैलकुलेशन था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने डेरिवेटिव से। If x is equal to this thing, y is equal to this thing, then dx by dy is what? Option A, B, C, D. Again ये 30 सेकेंड के अंदर बन जाता है, कोई कठिनाई वाली बात नहीं है। क्या करना है आपको, x is the function of t तो dx by dt करो, y is the function of t तो dy by dt करो, डिवाइड कर लो तो आ जाएगा dx by dy। बस सिंपल सा कॉन्सेप्ट। तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो उन्होंने ऑफिशियल सिलेबस में दिया है कि क्लास 11 12 की मैथ्स पूछने वाले हैं, तो वैसे ही सवाल है, कोई हायर लेवल का मैथमेटिक्स यहाँ पर नहीं है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन ए। क्यों ऐसा, ध्यान से देखना। सबसे पहले dx by dt हमने किया तो आंसर कितना आया, ए टी का differentiation with respect to t a होता है, फिर ए बाई टी का डिफ्रेंसिएशन ना, तो उसका हो जाएगा minus one by T square. चलो अब d y by d t देख लेते हैं, d y by d t, तो ए टी का डिफ्रेंसिएशन ए हो गया और यहाँ पर माइनस ए बाई टी इसका डिफ्रेंसिएशन कुछ ऐसा लिख देते हैं, माइनस ए यहाँ पर और वन बाई टी का differentiation minus one by t square, ठीक है। अच्छा, तो अगर मैं इसका वो माइनस जो है यहाँ पर मल्टीप्लाई करवा दूँ तो ऐसा भी कह सकता हूँ a plus a by T square, ठीक है, ये बात ठीक है। चलो अब d x by d t divide by d y by d t ये करने पर आंसर आ जाएगा। तो हमें जो आंसर आ रहा है वो ये आ रहा है कि d x by d t divide by d y by d t, जो आपका रिक्वायरमेंट है, जो बेसिकली है d x by d y, और वो कैलकुलेशन के हिसाब से किस प्रकार से है, यहाँ पर a minus a by T square divide by हमको मिला था a plus a by T square. अरे ये आंसर आया है, जबकि उन्होंने आंसर तो एक्स वाई में दिया है, यानी हमको एक और स्टेप करना है, है ना। हमको क्या करना है, ये जो कैलकुलेशन आया है ना, ये कैलकुलेशन इससे वाई एंड एक्स से कंपेयर करके जोड़ना है। अब कैसे किया जाए, तो मैं सोच रहा था एक काम करते हैं, सबसे पहले ए को कॉमन निकालो बाहर और टी ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो। तो ए को कॉमन निकाला और जब टी को मल्टीप्लाई किया तो कहानी कुछ इस प्रकार से बनेगी, t minus T by T square ऊपर का कहानी, नीचे का कहानी ए बाहर निकाला, टी से मल्टीप्लाई किया। अब आगे क्या, आगे सर जी ए ए को काट दे, नहीं काटना है, क्यों? क्योंकि हमें वो फॉर्म में लाना है ना एक्स एंड वाई में। तो यहाँ पर देखो ब्रैकेट में one minus one by T हो जाएगा, डिनोमिनेटर में a into one plus one by T हो जाएगा। अब वो फॉर्म में आ गया है, न्यूमरेटर जो है वो आपका वाई के बराबर दिखाई दे रहा है, डिनोमिनेटर एक्स के बराबर। ईजी। तो आपका आंसर क्या है, वाई बाई एक्स, जो किसमें मौजूद था सर जी, वो प्रेजेंट था in option A. So option A is correct. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। ये सवाल है लिमिट से। The value of limit x tends to infinity, this thing is what A B C D, चार ऑप्शंस हमारे पास। अब कुछ स्टूडेंट्स कहेंगे ये कठिन है, बट मैं कहूँगा बहुत ही आसान है। ऐसे टाइप के सवाल मैंने कई बार करवाए हैं। वन का पावर इन्फिनिटी का फॉर्म है ये, वन का पावर इन्फिनिटी है तो एक्सपोनेंशियल का फॉर्मूला यूज़ करना है। यस, चलो उसका यूज़ करोगे तो आंसर चुटकियों में आ जाएगा, दो तीन स्टेप में आंसर है, ठीक है। चलिए, so time is up, the correct answer is option D. तो चलिए अब सोल्यूशन को देखते हैं। ऑप्शन डी इसलिए सही था क्योंकि सबसे पहले हम इंडाइसेस कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करेंगे। ए का पावर बी प्लस सी को हम स्प्लिट करेंगे एज ए का पावर बी इंटू ए का पावर सी, ठीक है, ये याद रखना, हम जल्दी इस स्टेप का इस्तेमाल करने वाले हैं। पर सबसे पहले ये हमारे क्वेश्चन को मैं प्यारे फॉर्मेट में लिख देता हूँ, limit x tends to infinity two x minus one upon two x plus three the whole power x by two plus one by two. अब वो इंडाइसेस कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करो और स्प्लिट करो, ठीक है। चलो यहाँ से हम निकाल देते हैं इसको, यहाँ पर पेस्ट करते हैं और करते हैं स्प्लिट।
तो जैसे ही हमने स्प्लिट किया तो हमको मिला limit x tends to infinity, फिर उसके बाद है two x minus one upon two x plus three the whole power x by two. एक और बार कॉपी कर लेंगे, यही से पेस्ट कर देंगे और फिर कहेंगे कि हमने कर लिया है हमारा लिमिट स्प्लिट। ठीक है, सही बात, यहाँ तक समझ में आ गया। अब ये वाला लिमिट सॉल्व करना आसान है, पर कुछ स्टूडेंट्स कहेंगे सर जब हमने डायरेक्ट सब्सटीट्यूट किया ना तो ये तो इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी फॉर्म आ रहा है, ये कहाँ पर सॉल्व हुआ है? अरे तो अभी डायरेक्ट सब्सटीट्यूट मत करो, अभी एक काम करो, टू एक्स से डिवाइड कर लो न्यूमरेटर को भी और डिनोमिनेटर को भी, फिर देखो क्या होता है। तो limit x tends to infinity और ये हमारे पास है one minus one upon two x divide by one plus three by two x, ठीक है जी, और ये है वन बाई टू पावर हमारा। अब करो डायरेक्ट सब्सटीट्यूट, अब क्या आ रहा है आंसर? सर इस वाले लिमिट का आंसर आ रहा है ओवरऑल वन, क्योंकि जब डायरेक्ट सब्सटीट्यूट किया तो ये डिनोमिनेटर इन्फिनिटी हुआ तो वन अपॉन इन्फिनिटी जीरो हुआ, सो न्यूमरेटर हमारा वन माइनस जीरो वन हो गया। सिमिलरली नीचे जब x की जगह इन्फिनिटी सब्सटीट्यूट किया तो ये थ्री बाई इन्फिनिटी ये भी जीरो हो गया, so one plus zero again one हो गया, वन का पावर हाफ कितना हो गया, वन हो गया। तो मुझे लगता है ये बात आपको क्लियर हो गई कि ये ओवरऑल जो लिमिट है ये वन है। अब इसको सुलझाओगे तो आंसर आ जाएगा। इसको कैसे सुलझाना है, तरकीब वही है कि टू एक्स से डिवाइड कर लो न्यूमरेटर को भी और डिनोमिनेटर को भी। जब हमने टू एक्स से डिवाइड किया सो ये बन गया one minus one upon two x और नीचे आ गया one plus three by two x और पावर हमारा है एक्स बाई टू। अब तक ये सुलझा नहीं है और ये सुलझेगा तब जब आपको पता चलेगा कि ये तो अब यहाँ पर है वन का पावर इन्फिनिटी फॉर्म। करो डायरेक्ट सब्सटीट्यूट करो, मिला वन का पावर इन्फिनिटी फॉर्म। जब वन का पावर इन्फिनिटी फॉर्म होता है तो हम कैसे सॉल्व करते हैं, रुको जरा मैं आपको बताता हूँ। थोड़े से फ्री स्लाइड्स यहाँ पर ऐड कर ले और ध्यान में रखना जब भी वन का पावर इन्फिनिटी फॉर्म आ जाए तो ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए कि limit x tends to infinity one plus a by x the whole power x that is equal to e का पावर ए। बस इसी फॉर्मूला की मदद से हम प्रीवियस लिमिट को सॉल्व करेंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। यही तो सॉल्व करना है, बाकी ये तो वन हो गया है, इसका तो टेंशन नहीं। इसका टेंशन हमको थोड़ा सा लेना है और यहाँ पर हम इसको स्प्लिट करके सॉल्व करेंगे। देखो सबसे पहले हम कहेंगे न्यूमरेटर वाला है limit x tends to infinity, फिर उसको प्रॉपर तरीके से लिखेंगे कुछ इस प्रकार one plus minus one by two divide by x the whole power x by two, और फिर नीचे को भी कुछ ऐसा ही लिखेंगे। तो यहाँ पर जगह हमको कम पड़ रही है, एक काम करते हैं इसको आगे शिफ्ट कर देते हैं। ठीक है, अब ध्यान से देखना, यहाँ पर डिनोमिनेटर जो है वो हमारा है limit x tends to infinity, ये है one plus three by two divide by x the whole power x by two. अब कुछ स्टूडेंट्स कहेंगे सर डायरेक्टली ये देखो फॉर्मेट आ गया है one plus a by x the whole power x का, सीधा कह दो कि न्यूमरेटर का आंसर है ई का पावर माइनस हाफ, नीचे का आंसर है ई का पावर थ्री बाई टू और सॉल्व करो। तो ये गलत कर रहे हो आप, क्योंकि फॉर्मूला सही से आपने देखा नहीं है। देखो फॉर्मूला ध्यान से देखो, फॉर्मूला क्या है, limit x tends to infinity x और ये एक्स, ठीक है, और यहाँ पर क्या हो रहा है x tends to infinity, ये x पर ऊपर वाला x by two है तो नहीं चलेगा। अब सबको x by two के फॉर्म में आपको कहना है, अगर सबको x by two के फॉर्म में कहना है तो x tends to infinity है, ध्यान से देखना x tends to infinity है, therefore x by two tends to infinity also, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो इसको मैं ऐसे कह सकता हूँ। अच्छा, इसको भी x by two के फॉर्म में लाना है तो थोड़ा सा संघर्ष है। अगर यहाँ पर x by two करे तो न्यूमरेटर को भी एक देना पड़ेगा डिवाइड बाई टू, यानी ये टू इंटू टू ये फोर हो जाएगा, ठीक है। अगर इसको मैंने डिवाइड बाई टू दिया है तो ऊपर वाले को भी डिवाइड बाई टू देना है, यानी ये फोर हो जाएगा। अब ये फॉर्मेट में आ चुका है। कौन सा फॉर्मेट में? यही फॉर्मेट में जो मैं चर्चा कर रहा था, इस फॉर्मेट में आ चुका है। और यहाँ पर a की value minus one by four है और यहाँ पर a की वैल्यू थ्री बाई फोर है। तो उस हिसाब से जो न्यूमरेटर का लिमिट है उसका आंसर है e का पावर a इस प्रकार से, डिनोमिनेटर का जो e का पावर a है वो इस प्रकार से दिखाई देगा। अब इसको सॉल्व कर लो, e का power minus one by four minus three by four, that is e का power minus four by four, e का power minus one, done understand. तो एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो ज़्यादा समय लग रहा है, पर एक्चुअल एग्जाम में इतना समय नहीं लगेगा क्योंकि मेंटली आपको सॉल्व करना है कि जो कांस्टेंट वाली कहानी है x by two into one by two, जो वो वन बाई टू की कहानी है, ये मेंटली ये वन हो रहा है। बस ये एक्स बाई टू से डील करना है, बस कॉशियस कहाँ पर रहना है कि हमारा वेरिएबल एक्स बाई टू है, यहाँ पर एक्स ही था। बस अगर वो कॉशियस आप रहोगे तो आंसर फटाफट से आ जाएगा, कोई कठिनाई वाली बात नहीं है ना। एक एक चीज़ लिखोगे ऐसे थियरी पेपर में, जैसे मैं लिख रहा हूँ एक एक, तो टाइम है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इतना टाइम नहीं लगता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। Question number six, if A and B are mutually exclusive events with P of A is equal to half P of B, then P of A is what. तो बहुत सारे स्टूडेंट्स एग्जाम में इसको सॉल्व कर रहे होंगे और फिर दिमाग चकरा गया कि यार हमको आंसर क्यों नहीं आ रहा है। हम्म, आंसर नहीं आ रहा है ना, वैसे कठिन सवाल तो नहीं है, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव सभी को पता है क्या कि सर जी उसमें कुछ कॉमन नहीं है, so P of A intersection B is zero, yes ये सभी को पता है। पर सर जी फिर भी सॉल्व नहीं हो रहा है। इसलिए सॉल्व नहीं हो रहा है क्योंकि ये है एक मार्क्स टू ऑल का सवाल। ये मार्क्स टू ऑल का सवाल इसलिए है क्योंकि यहाँ पर है डेटा मिसिंग।
और वो डेटा मिसिंग क्या है? So data missing is we need this data that A union B जो है वो सैंपल स्पेस के बराबर है। अब ये अज्यूम नहीं करना होता है कि हर बार जब ऐसे सवाल आएंगे तो A union B is sample space, not necessary जी, ठीक है, not necessary. But यहाँ पर ये डेटा मिसिंग था कि A union B should be equal to sample space, तब जा करके ये सवाल सॉल्व होता है, तब जा करके उन्होंने जो ऑप्शन वन बाई थ्री दिया है वो सही होता है, ठीक है। अब इसको कैसे सॉल्व करना है यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले अगर ए यूनियन बी हमारा सैम्पल स्पेस है, therefore P of A union B is P of sample space that is equal to 1, ठीक है, ये पहली बात। अब दूसरी बात उन्होंने कहा था म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव यानी इंटरसेक्शन की जो प्रोबेबिलिटी है वो है 0, ठीक है। अब तीसरी बात हमने पढ़ा है P of A union B is equal to P of A plus P of B minus P of A intersection B, सही बात। अब यहाँ पर इंटरसेक्शन बी तो 0 हो गया, ये तो आसान कहानी है, और यहाँ पर ये 1 है। अच्छा, उन्होंने क्या कहा है, पी ऑफ ए फाइंड करो जहाँ पर पी ऑफ बी जो है वो 2 टाइम्स पी ऑफ ए है। चेक करो, पी ऑफ बी जो है ये 2 को इधर लेफ्ट में भेजो, so 2 times P of A है, राइट। और अगर ऐसी बात है तो अब पी ऑफ ए की कहानी हम निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। So 1 is equal to 3 times P of A, therefore P of A is equal to one by three, easy. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने, इसको तो यार टाइमर देने का मेरा मन भी नहीं कर रहा है, देखो सॉल्व करो फटाफट से, चलो 15 सेकंड में आपको दे देता हूँ। तो यहाँ पर एक वेक्टर दिया है, उसका मॉड दिया है, बस वो जो वेक्टर के अंदर आई कैप का कोएफिशिएंट है वो आपको बताना है। 12, 14, 11, 10 क्या होगा? चलो टाइम इज अप, अब मेरी बारी। Correct answer is option A. क्यों ऑप्शन ए है? सबसे पहले हम कहेंगे कि अगर ए बार के कोएफिशिएंट्स है एम एंड 16 तो मॉड ए बार कितना होता है? स्क्वायर रूट आई कैप का कोएफिशिएंट का स्क्वायर, जे कैप का कोएफिशिएंट का स्क्वायर। अच्छा, मॉड ए कितना दिया है? 20 दिया है, और यहाँ पर है root M square plus 16 square, square कर दो on both the side, so 20 square that is equal to M square plus 16 square. अब जिसके स्क्वायर रूट्स अच्छे हैं तो वो तो सॉल्व कर जाएगा, जिसके नहीं है तो उसके लिए ट्रिक भी बता देता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो ट्रिक ये है कि एम स्क्वायर अब क्या है, 20 स्क्वायर माइनस 16 स्क्वायर, यानी ये क्या हो जाएगा 20 प्लस 16 इंटू 20 माइनस 16, है ना, ये हमारा अल्जेब्रिक एक्सपांशन के हिसाब से। तो ये हो गया 36 इंटू 20 माइनस 16 होता है 4। अब ये इजी है ना स्क्वायर रूट निकालना, क्योंकि रूट 36 6 है, रूट 4 2 है, तो बेसिकली ये 6 इंटू 2 था, 6 इंटू 2 कितना है, 12 है, सो 12 हमारे ऑप्शन ए में मौजूद है। इजी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। तो चलिए आपका टाइमर हो चुका है स्टार्ट, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Question number 8, if A is equal to this thing then the relation R on A is what?
ये जो कॉन्सेप्ट है ना, सिमेट्री, रिफ्लेक्सिव, ट्रांजिटिव, ये मैंने आपको प्रीवियस ईयर पेपर सोल्यूशन में डिटेल में बताया था। ये अज्यूम करके कि आप पहली बार सॉल्व कर रहे हो। तो अगर आपने 2022 का पेपर सॉल्व किया है तो 2023 का ये जो सवाल है वो आराम से बना लोगे। सिमेट्री क्या है, ए कॉमा ए फॉर्म होना चाहिए। रिफ्लेक्सिव क्या है, लेन देन का हिसाब है ना, जैसे ए कॉमा बी हुआ तो बी कॉमा ए भी होना चाहिए। ट्रांजिटिव क्या है, ट्रांजिटिव एक स्टोरी है, ठीक है। ये तीन कॉन्सेप्ट है, अगर ये आपको आता है तो ये सॉल्व हो जाएगा, अदरवाइज ये कठिन है। पर एक्चुअली है ना, ऑप्शन एलिमिनेशन से भी हो जाता है। देखो मैं आपको बताता हूँ, है ना, ये तो 10 सेकंड का सवाल था, ज़्यादा समय भी नहीं लेना है। Correct answer is option C, पर क्यों है ध्यान से देखो। सिमेट्री का फॉर्म क्या बोला मैंने, सिमेट्री का फॉर्म ये है कि ए कॉमा ए होना चाहिए, यानी अगर एलिमेंट 1 है तो वन कॉमा वन मौजूद होना चाहिए, 2 है तो टू कॉमा टू मौजूद होना चाहिए, जो कि हमको दिखाई नहीं दे रहा था यहाँ पर, तो दिखाई नहीं दे रहा है तो सिमेट्री का फॉर्म नहीं है। रिफ्लेक्सिव का फॉर्म कैसा है, रिफ्लेक्सिव का स्टाइल ऐसा है कि अगर ए कॉमा बी मौजूद है तो डेफिनेटली बी कॉमा ए भी होना चाहिए। जैसे अगर टू कॉमा थ्री है तो थ्री कॉमा टू भी होना चाहिए, जो कि हमको यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा, ठीक है। तो रिफ्लेक्सिव भी नहीं है, सिमेट्री नहीं है, रिफ्लेक्सिव नहीं है, तो सिमेट्री यहाँ पर भी था जो कि सिमेट्री नहीं है। तो ऑप्शन एलिमिनेशन कह देता है ना that option C is left, so that is correct. अब ट्रांजिटिव नहीं भी पता तब भी काम हो जाएगा। वैसे ट्रांजिटिव जो है ना ग्राफिकली अच्छा समझता है कि ये 2 है, ये 3 है, ये 4 है। तो ट्रांजिटिव कहता है आपका एक रिलेशन है 2 से 3, एक रिलेशन है 3 से 4। तो ऐसे आपने 2 से 4 की यात्रा की है ना, पहले 2 से 3 गए, 3 से 4 गए, और आप ऐसे भी तो जा सकते थे 2 से 4, ठीक है। तो अगर ये पूरे के पूरे वेक्टर्स मौजूद है हमारे रिलेशन में तो आपका ट्रांजिटिव का रिलेशनशिप सेटिस्फाई हो रहा है। तो हम देख सकते हैं यस इट इज़ ट्रांजिटिव, जो यहाँ पर हमने प्रूव करके भी बता दिया। चलिए आगे बढ़े, अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने, बहुत ही ईजी है सवाल। चलो इसके लिए मैं दूंगा 30 सेकंड, थोड़ा सा कैलकुलेशन तो है। 5 apples and 6 oranges are kept in a box. If 3 fruits are chosen at random then the probability that 2 apples and 1 orange are picked is what? A B C D. तो यहाँ पर पिकिंग अप की कहानी चल रही है, इसलिए कॉम्बिनेशन की कहानी होगी, ठीक है। कॉम्बिनेशन पता है ना आपको, एन सी आर, जहाँ पर आर एन के बराबर या छोटा होता है, एन से कभी बड़ा नहीं होता। चलिए टाइम इज़ अप, मेरी बारी, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर probability is always requirement by total, ठीक है। और यहाँ पर है ना बहुत सारे स्टूडेंट जो ऐसे सोचते कि 2 एप्पल्स हम ऐसे वो पिकिंग अप वाला करेंगे, पहले एप्पल आया फिर एप्पल आया फिर ऑरेंज आया, तो ये गलत कर रहे हो। क्यों पता है? क्योंकि उनको चाहिए 2 एप्पल्स एंड 1 ऑरेंज होना चाहिए, जो कि ऐसे भी हो सकता था या ऐसे भी हो सकता था, है ना, 2 एप्पल्स एंड 1 ऑरेंज। तो ये सारे कॉम्बिनेशंस, ये सारे हमारे केसेस इस रिक्वायरमेंट में आ रहे हैं। तो आइदर आप 3 केस बना के ऐसे सॉल्व करो, और अगर ऐसे सॉल्व करने की इच्छा नहीं है तो कॉम्बिनेशन वाला कॉन्सेप्ट बढ़िया होता है। जैसे Probabilities requirement by total, और यहाँ पर हमारे पास 5 एप्पल एंड 6 ऑरेंजेस है। तो यहाँ पर हम कहेंगे कि टोटल हमको जो काम करना है 11 फ्रूट्स में से हमको 3 फ्रूट्स उठाने हैं। रिक्वायरमेंट ये है कि 5 एप्पल में से 2 एप्पल आपको उठाने हैं और 6 ऑरेंज में से 1 ऑरेंज आपको पिक करना है। इस प्रकार से 2 एप्पल एंड 1 ऑरेंज आप पिक कर लोगे, हो गया बस। अब इसको ओपन करोगे तो आंसर आएगा। अब ओपन भी कोई फॉर्मूला से जाता है तो लेंदी होगा, कोई मेरे ट्रिक से जाता है तो जल्दी करेगा, है ना। जैसे फाइव सी टू है तो हम क्या कहेंगे, five into four divide by two into one, trick के हिसाब से। सिक्स सी वन तो फॉर्मूला ही है, सिक्स ही होता है। इलेवन सी थ्री कैसा होता है, eleven into ten into nine divide by three into two into one, okay. अब यहाँ पर आप ध्यान से देखना, कटिंग कटिंग का हिसाब है, कटिंग कटिंग का हिसाब थ्री थ्री ज़ार, ठीक है, फिर कौन कट रहा है, थ्री वन ज़ार, थ्री टू ज़ार, टू टू से कट गया, फिर कौन है ये टू वन ज़ार, टू फाइव ज़ार, फाइव फाइव से कट गया, कौन बचा फिर, तो 4 ऊपर बचा, 11 नीचे बचा, फोर बाई इलेवन वही तो आंसर था, ऑप्शन ए, ठीक है, ईजी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा, क्वेश्चन नंबर 10, कैलकुलेटिव है, लेंदी है, तो मैं आपको समय ज़रूर दूंगा। ये लो 50 सेकेंड आपके पास। फंक्शन एफ ऑफ एक्स दिया गया है, जी ऑफ एक्स कैसा है, f of f of x, h of x कैसा है, f of f of f of x, है ना। So basically f of g of x है ये, ठीक है। अब आपको आंसर बताना है f of x into g of x into h of x कितना होगा। इतना भी कठिन कैलकुलेशन नहीं है, बट ये जो फंक्शंस की वैल्यू निकालना है ना, ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, फिर तो अपने आप आंसर आ जाता है। जब लास्ट में मल्टीप्लाई करोगे ना, मस्त कैंसिल होता है। चलिए आखिरी के 10 second, 40 second is enough I guess. 3 2 1 done. Correct answer is option B. Bombay इसलिए सही है क्योंकि सबसे पहले एफ ऑफ एक्स में तो कोई दिक्कत नहीं है, वो तो डायरेक्ट ही दिया है 1 अपॉन वन प्लस एक्स। हाँ, यहाँ पर जो जी ऑफ एक्स है ना, उसमें आपको क्या कहा गया है, f of f of x है ना, यानी f of one upon one plus x. इसका मतलब ये जो आपका जो फंक्शन है ना एफ ऑफ एक्स का, उसमें अब एक्स को रिप्लेस करो किससे, one upon one plus x से रिप्लेस करो, तो बेसिकली ये हो जाएगा एक्स को रिप्लेस कर दिया one upon one plus x, तो यहाँ पर कैलकुलेशन आ जाता है। क्रिस क्रॉस मल्टीप्लाई करके सिंप्लीफाई करोगे तो one plus x upon two plus x ये आ जाता है आपका जी ऑफ एक्स। अब फिर ऐसे ही हमको एच ऑफ एक्स भी निकालना है, जो है f of g of x है ना। तो यहाँ पर जो एच ऑफ एक्स है वो कैसा है, वो है f of g of x है, और जी ऑफ एक्स आपका कैसा है, ये है one plus x divide by two plus x. तो ये जो आपका फंक्शन है ऊपर, इसमें अब एक्स को रिप्लेस करोगे कैसे, one plus x upon two plus x. तो यहाँ पर ये हो जाएगा one upon one plus One plus x upon two plus x. तो सिंप्लीफाई करना पड़ेगा यार। चलो इसको आगे लेकर चलते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं, फिर आंसर कहते हैं, ठीक है। न्यूमरेटर में तो आ जाएगा ये टू प्लस एक्स, डिनोमिनेटर में two plus x plus one plus x, यानी थ्री प्लस टू एक्स ये हो जाएगा, ठीक है। So three plus two x, बस आगे आप फाइनल आंसर क्या चाहिए, ये जो एफ ऑफ एक्स है वो मल्टीप्लाई करो जी ऑफ एक्स से, वो मल्टीप्लाई करो एच ऑफ एक्स से। चलो सबको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। One upon one plus x, फिर जी ऑफ एक्स हमारा कितना था, one plus x divide by two plus x, h of x कितना था, two plus x divide by three plus two x. देखा आपने कैसे मस्त कैंसिल हो रहा है, ये वाला इससे कैंसिल, ये वाला इससे कैंसिल, क्या बचा one upon three plus two x. Done and dusted. So where is that option, option B is correct. तो चलिए अब क्वेश्चन नंबर 11 आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। Integral d x upon two x square plus x minus three is what. चार ऑप्शन आपके पास, और ये है ना काफ़ी मस्त सवाल है, इसलिए एक मिनट में आपको पूरा दूंगा, क्योंकि सबसे पहला चैलेंज है कि कंप्लीटिंग स्क्वायर्स फॉर्म में जाए या फिर पार्शियल फ्रैक्शन। तो ऑप्शन हिंट दे रहा है पार्शियल फ्रैक्शन का, फिर दूसरा आया कि पार्शियल फ्रैक्शन करना है, फिर वो ए एंड बी की वैल्यू निकालनी है, फिर इंटीग्रेशन करना है, तब जा कर के आंसर आएगा। तो पूरा लेंदी प्रोसेस है, तो सॉल्व कीजिए, आंसर बताइए। इंटीग्रेशन पर बहुत सवाल हमको दिखाई दिए हैं, ठीक है। Shift 1 में भी सवाल है, Shift 2 में भी है। इंटीग्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और उसी का भाई डेरिवेटिव है, तो दोनों अगर आप अच्छे से करते हो तो एक अच्छा पकड़, एक अच्छा स्कोर आप कर सकते हो मैथ्स में। वैसे Shift 2 का मैथ्स अच्छा था compare to the Shift 1, है ना। Shift 2 में अच्छे अच्छे सवाल पूछे गए थे। चलिए time is up for my side, अब मेरी बारी है कि मैं सॉल्व करूँ और आपको बताऊँ कि ऑप्शन डी क्यों सही है। सबसे पहले तो मैंने कहा था कि जो two x square plus x minus three है, इसके फैक्टर्स निकालो तब जा कर के पार्शियल फ्रैक्शन कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम कहेंगे two x square plus three x minus two x, क्योंकि मल्टीप्लाई किया तो माइनस सिक्स, ऐड किया तो प्लस वन, ठीक है, और फिर है ये माइनस थ्री। चलो अब क्या निकाल सकते हैं, कॉमन एक्स ही निकाल सकते हैं, ब्रैकेट में टू एक्स प्लस थ्री आ जाएगा, इसमें से माइनस वन निकालेंगे तो ब्रैकेट में टू एक्स प्लस थ्री आ जाएगा। अब टू एक्स प्लस थ्री हमको कॉमन दिखाई दे रहा है और अनकॉमन है एक्स माइनस वन जो ब्रैकेट में आ जाएगा। तो ये है फैक्टर्स, ठीक है। इसके एक बार फैक्टर्स मिल गए तो अब सेकेंड स्टेप है पार्शियल फ्रैक्शन। चलिए तो यहाँ पर हम कहेंगे जो हमारा फंक्शन है one upon two x square plus x minus three, उसको हमने लिख दिया है इस प्रकार से one upon two x plus three into x minus one, उसको हम कहेंगे as a by two x plus three plus b by x minus one, ठीक है। अब अगर ए को निकालना है तो क्या करना है, ये वाली चीज़ यहाँ पर मल्टीप्लाई करो। ये मैंने ट्रिक आपको Shift 1 में भी दिया था। और जो हमारा फंक्शन है वो है two x plus three into x minus one, ठीक है। अब x की ऐसी वैल्यू पुट करो जिससे ये वाला टर्म ज़ीरो हो जाए, a का डिनोमिनेटर ज़ीरो हो जाए। सर वो हो जाएगा minus three by two, yes. अब इससे कटा कटा minus three by two put किया तो ए की वैल्यू कितनी आई, माइनस टू बाई फाइव। अब बी को भी वैसे निकालो, क्या करना है, ये डिनोमिनेटर जो है इसको मल्टीप्लाई करना है। So x minus one into one upon two x plus three into x minus one, x की जगह ऐसी वैल्यू जैसे बी का डिनोमिनेटर ज़ीरो हो जाए। सो एक्स की जगह वन रखेंगे ताकि ये इससे कट करे। अब एक्स की जगह वन रखे तो बी की वैल्यू आ जाएगी जो आ रही है वन बाई फाइव। चलो एक बार ए एंड बी मिल गए, अब तो इंटीग्रेशन भी ईजी है, क्योंकि इंटीग्रेशन जो आपको निकालना था वो इसी का तो निकालना था, डी एक्स अपॉन वो जो आपका क्वाड्रेटिक था उसको हमने फैक्टर्स में इस प्रकार से कह दिया था, राइट। तो ये जो है अब बन जाएगा एज इंटीग्रल माइनस वन, पहले मैं लिख देता हूँ इस प्रकार से, नहीं तो कुछ स्टूडेंट जो है कहेंगे सर आप जो है स्टेप्स खा जाते हो बीच बीच में से, हम्म, हमको तकलीफ़ होती है सर जी। तो जो तकलीफ़ नहीं होगी जी, इसका इंटीग्रेशन निकालना है, राइट। अब ए की वैल्यू हमको पता है, प्रीवियस इसमें से हमने कहा था minus two by five, B की वैल्यू पता है जो है वन बाई फाइव। अब इंटीग्रेशन की कहानी कैसी है, अगर फंक्शन ना एफ प्लस जी ऐसे हमारा इंटीग्रेशन एडिशन में है तो फिर वो स्प्लिट हो सकता है ना, तो स्प्लिट करो integral minus two by five d x upon two x plus three, और ये हमारे पास integral one by five d x divide by x minus one. अब यहाँ पर डिनोमिनेटर का जो डिफ्रेंसिएशन है वो है टू, है ना, जो न्यूमरेटर में बैठा है, ठीक है। तो मैं ऐसे minus one by five integral two d x upon two x plus three ऐसे लिखना चाहूँगा, और इसका डिफ्रेंसिएशन है वन जो अगेन न्यूमरेटर में बैठा है, अगर वन बाई फाइव को मैं बाहर निकाल दूँ, ठीक है। और आपको पता ही है वो फॉर्मूला, कौन सा फॉर्मूला, कि अगर आपके पास है integral f dash of x upon f of x d x, तो आंसर क्या होता है इसका, अगर इसका डिफ्रेंसिएशन ऊपर बैठा है तो आंसर है log mod f of x, ठीक है, ये log mod f of x plus c, ठीक है, ये है आपका फॉर्मूला। अब यही फॉर्मूला का इस्तेमाल करेंगे इस वाले सवाल में और आंसर निकालेंगे। तो चलिए कट पेस्ट का हमारा बिजनेस, कट पेस्ट का हमारा बिजनेस, और यहाँ पर हम कहेंगे happily that my answer of the integration is minus one by five log of two x plus three plus one by five log of x minus one. पर ये ना चाहते हैं कि आप और सिंप्लीफाई करो, तो यार जी कर लेते हो और सिंप्लीफाई, उसमें क्या दिक्कत वाली बात है, ठीक है। उप्स, ये क्या हो गया जी, एक सेकेंड, हमारा स्लाइड था यहाँ पर, ठीक है, कॉपी कर लेते हैं एक बार। अब करते हैं सिंप्लीफाई, इसको यहाँ से कट किया, इसको ऊपर पेस्ट किया, अब यहाँ पर हम कहेंगे ये बेसिकली है वन बाई फाइव तो कॉमन आ रहा है, ठीक है, जो यहाँ पर बचेगा अब वो है minus log of two x plus three plus log x minus one. तो ये log a minus log b, जिसको हम क्या कहेंगे लॉग ए बाई बी, तो यहाँ पर पॉजिटिव वाला ऊपर है ना, ये देखो log a minus log b, so log a by b है ना, तो इस प्रकार से हमारा आंसर आ जाएगा। और ये जो आंसर है वो हमको दिखाई दे रहा है कहाँ पर, इन ऑप्शन डी। तो लेंदी तो था इसलिए मैंने कहा था मैं आपको समय दूंगा कि पहले पार्शियल फ्रैक्शन करके वो ए एन बी निकालने में समय, दूसरा इंटीग्रेशन सॉल्व करने में समय, और तीसरा उसको रीअरेंज करने का समय, ठीक है। तो इतना टाइम लेने के बाद ये क्वेश्चन होता है सॉल्व। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखते हैं। F of sixteen is sixteen, F dash of sixteen is five, तो लिमिट का आंसर क्या होगा? ईजी है, डायरेक्ट सब्सटीट्यूट किया तो क्या आ रहा है, जीरो बाई जीरो। तो सर जी ये जीरो बाई जीरो आ रहा है, ये तो इनडिटर्मिनेट फॉर्म है, तो क्या करे, लॉपिताल टेक्निक, न्यूमरेटर को अलग से डिफ्रेंशिएट, डिनोमिनेटर को अलग से डिफ्रेंशिएट, फिर ट्राई करो वापस से, क्या आंसर आ गया। तो ईजी सवाल है, कठिन सवाल नहीं है, मेरे लिए ये ईजी कैटेगरी है। और प्रीवियस वाला इंटीग्रेशन वो मॉडरेट कैटेगरी है, वेरी टफ भी नहीं है, वेरी टफ वाला सवाल भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। चलो अब कुछ स्टूडेंट्स कहेंगे सर इंटीग्रेशन बाय डिफॉल्ट हमको टफ लगता है, तो ओके आप मान सकते हो उसको टफ, बट था वो ईजी ही है ना। चलो टाइम इज़ अप। यहाँ पर जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी। फोर्टी सेकेंड्स में ये सवाल सॉल्व हो सकता है, क्योंकि हिंट तो मैंने ही आपको दे दिया था कि ये तो जीरो बाई जीरो फॉर्म है। तो चलिए अब लॉपिताल का इस्तेमाल करते हैं। तो न्यूमरेटर का जो डिफ्रेंसिएशन है वो हो जाएगा half f of x the whole power half minus one जो है माइनस हाफ, और इस फंक्शन का डिफ्रेंसिएशन आगे जो है f dash of x minus four का डिफ्रेंसिएशन जो है ज़ीरो, नीचे डिनोमिनेटर जो है रूट एक्स, उसका डिफ्रेंसिएशन कैसे होगा, हाफ इंटू एक्स का पावर हाफ माइनस वन, फिर एक्स का डिफ्रेंसिएशन आगे वन ही है, फिर माइनस फोर का डिफ्रेंसिएशन है, ये रहा ज़ीरो, ठीक है। और ये है limit x tends to sixteen. Easy सवाल है, वैसे कोई कठिनाई वाली बात नहीं है। देखो यहाँ पर हाफ हाफ हो रहा है कैंसिल, और इसके अलावा अगर हम देखें तो फिर डायरेक्ट सब्सटीट्यूट कर ले, अब एक्स की जगह सिक्सटीन रख दो तो ये कितना हो जाएगा, ये जो है ना वो माइनस वो उसको नीचे भेज देगा और रूट एफ ऑफ एक्स बना देगा, है ना। तो यहाँ पर नीचे भेजेगा ना और रूट एफ ऑफ एक्स बनाएगा, और हमने एक्स की जगह क्या कह दिया है, सिक्सटीन कह दिया। इसको ये ऊपर भेज देगा, ये अगेन ये माइनस उसको ऊपर भेज देगा, रूट एक्स न्यूमरेटर में हमको दिखाई देगा। बेसिक मैथ्स है, इतना तो आपको आना ही चाहिए। और वो एक्स की जगह हम कह रहे हैं सिक्सटीन है ना, डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन करने के बाद, और ये जो एफ डैश ऑफ एक्स है वो हो जाएगा एफ डैश ऑफ सिक्सटीन। चलो डन है, सारे वैल्यूज़ हमको पता है क्या क्या वैल्यूज़ है।
यहाँ पर एफ ऑफ सिक्सटीन जो है वो है सिक्सटीन, तो मैं ऐसे लिख देता हूँ, और फिर एफ डैश ऑफ सिक्सटीन जो है वो है पाँच। ये देखो रूट सिक्सटीन रूट सिक्सटीन कट गया है ना, सिर्फ पाँच बच गया, सो पाँच बच गया, इसलिए ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट है। बहुत ही प्यारा और इजी सवाल। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा। ऐसा ही सवाल हमने शिफ्ट वन में भी किया है, onto function, one to one function. तो ये सारे मैंने आपको कंसेप्ट शिफ्ट वन में दिए हैं। शिफ्ट वन का पेपर अगर आपने देखा है, ये सवाल आपसे बन जाना चाहिए। F of x is equal to six minus five x और फंक्शन जो है R to R where R is a set of all real numbers. तो फंक्शन कैसा है? Only function, only one to one function, one to one and onto function, only onto function. तो निकालना आपको सब कुछ, वन टू वन है, ऑन टू है, ईजी है ना वैसे सवाल, कोई कठिन नहीं है। फंक्शन हमारा मस्त लीनियर है। चलो 40 सेकंड में कहानी बन जाती है। Three two one done. The correct answer is option C. अब ऑप्शन सी क्यों सही है ध्यान से देखना। सबसे पहले जो हमारा वन टू वन फंक्शन है उसको फाइंड करने के लिए हम क्या कहते हैं, f of a should be equal to f of b, और उसमें एक ही कंडीशन आना चाहिए, a is equal to b, तब कहेंगे वन टू वन। वो नहीं आया तो वन टू वन नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर हम कहेंगे जैसे ही हमने x की जगह a रखा तो ये फंक्शन है, x की जगह b रखा तो ये फंक्शन है। सिक्स सिक्स कटा तो minus five a that is equal to minus five b, minus five minus five कटा तो a is equal to b. एक ही कंडीशन आया। अगर a is equal to b is the only condition then yes your function is what, one one function है ना, वन टू वन फंक्शन है। और अगर ये वन टू वन फंक्शन है तो फिर अब ऑन टू की बारी, ठीक है, ऑन टू है या नहीं वो चेक करना है। अब ऑन टू है या नहीं ये चेक करने के लिए मैंने क्या कहा था, सबसे पहले कोडोमेन तो वो खुद ही दे देंगे क्वेश्चन में। कोडोमेन कितना है, कोडोमेन वो कह रहे हैं आर, पूरा का पूरा रियल एक्सिस है ना, ये कोडोमेन है। अब कोडोमेन दे दिया, एक चीज़ हमको निकालनी है, वो क्या है, रेंज। रेंज कैसे निकाले, तो मैंने कहा था जो भी आपका फंक्शन है, let f of x that is equal to y where y belongs to what, codomain जो है रियल एक्सिस है ना। अब यहाँ पर जो फंक्शन हमको दिया गया था वो फंक्शन कैसा है, six minus five x that is equal to y. Rearrange करके हम कह सकते हैं x is equal to y, अच्छा ऐसे कह ले six minus y divide by five, ऐसे कह ले, इसको इधर भेजा फिर इसको इधर भेजा फिर डिवाइड बाई फाइव किया, तो यहाँ पर x जो है वो six minus y divide by five है। अब अगर y हमारा पूरा का पूरा रियल नंबर ले रहा है तो सिक्स माइनस वाई भी पूरा का पूरा रियल नंबर लेगा, six minus y divide by five भी पूरा का पूरा रियल नंबर लेगा। तो क्या मैं कह सकता हूँ, इससे समझ में आ रहा है कि x belongs to the real axis, इसका मतलब जो हमारा रेंज है वो रियल एक्सिस के बराबर है। इसका मतलब जो हमारा कोडोमेन है और जो हमारा रेंज है वो सेम है, और जब भी कोडोमेन और रेंज सेम होता है तो फंक्शन क्या होता है, ऑन टू, और ना हो तो, तो इन टू, राइट। तो यहाँ पर फाइनली हम क्या कहेंगे, since कोडोमेन, ये सारे कॉन्सेप्ट्स मैंने Shift 1 में आपको डिटेल में दिए थे। So codomain is equal to range, hence ये हमारा जो फंक्शन है वो कैसा है, ऑन टू फंक्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। ये वाला सवाल तो सुलझ गया है। चलिए next question in front of screen, काफ़ी अच्छा सवाल है। ये एसोसिएटिव, कम्यूटेटिव, ये सारे प्रॉपर्टीज चेक करना चाहते हैं in this equation P star Q. यहाँ पर स्टार क्या रिप्रेजेंट करता है, binary operation. So P star Q is equal to P plus Q divide by two, और आपको बताना है ये जो ऑपरेशन है वो एसोसिएटिव है, कम्यूटेटिव है, कैसा है, या एसोसिएटिव नहीं है, कम्यूटेटिव नहीं है, क्या लगता है? तो कम्यूटेटिव वाला तो ईजी है। कम्यूटेटिव क्या है, डिट्टो पोकेमॉन है ना, फटाफट से पेज बदल कर ले तब भी पोकेमॉन तो वही रहता है, है ना। तो यहाँ पर पी की जगह क्यू आ जाए, क्यू की जगह पी आ जाए, क्या तब भी कहानी वही बन रही है? ओरली आप कह सकते हो हाँ जी वही बन रही है ना। Q plus P by two कहो या P plus Q by two कहो, कहानी तो वही बन रही है। तो कम्यूटेटिव तो है। एसोसिएटिव में मेहनत है, ठीक है, एसोसिएटिव में मेहनत है जो आपको करनी पड़ेगी, और अगर कर लोगे मेहनत तो आप कह दोगे that option C is correct. तो सबसे पहले तो मैं कह देता हूँ that commutative तो मैंने ही आपको बता दिया कि पोजीशन चेंज करो तब भी कहानी में कोई फ़र्क ना पड़े। जैसे अगर Q star P करूँ तो ये Q plus P divide by two होगा, जो P plus Q divide by two के बराबर है, यानी इसके बराबर है। So basically P star Q, यही तो कम्यूटेटिव है ना। अगर ये दोनों बराबर हो जाए तो हम कहते हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी फॉलो हो रही है। तो not commutative कहने वाले बच्चे यहाँ पर ए एंड डी है ना, ये तो गलत है। तो 50-50 चांस तो बन जाता है एग्जाम में, जब भी ऐसा चांस बनता है ले लेना चाहिए, क्योंकि नो नेगेटिव मार्किंग है ना, मौके नहीं छोड़ने आपको। तो यहाँ पर 50-50 चांस बन जाता है। वैसे एसोसिएटिव की कहानी अगर आपको चेक करनी है, एसोसिएटिव है ना ग्रुपिज्म की कहानी है, तो ग्रुपिज्म के लिए दो में तो क्या ही ग्रुपिज्म है ना, दो तो अपने आप में पेयर होते हैं, ग्रुपिज्म तो जब तीन होगा तब होता है ना, तो तीन की कहानी अब बनानी पड़ेगी। So P star Q star R is equal to P star Q star R. हम मान करके चल रहे हैं कि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी फॉलो हो रही है। इसका मतलब जब इसको पहले सॉल्व करे फिर इसके साथ ग्रुप बनाए तो वो बराबर होना चाहिए किसके बराबर, जब इन दोनों ने पहले ग्रुप बनाया फिर पी ने इनके साथ बात की। ये है, ये है कम्यूटेटिव, ये है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी ग्रुपिज्म की। तो चलिए अब देख लेते हैं, ठीक है। सो पी स्टार क्यू क्या कहता है property, that this is P plus Q divide by two, है ना, ये हमारा कैलकुलेशन इधर ही उन्होंने हमको कहा है। अच्छा, अब ये चीज़ किसके साथ जुड़ने वाली है, आर के साथ, तो ये किस प्रकार से हो जाएगा, P plus Q divide by two, ये first term plus second term divide by two, है ना, ये हमने एल एच एस सॉल्व कर लिया। चलो अब आर एच एस की बारी। सो पी स्टार पहले इन दो को सॉल्व करो, प्रॉपर्टी कहता है एलिमेंट्स को ऐड करो, डिवाइड बाई टू करो। अब इन दोनों को सॉल्व करो तो एलिमेंट्स को ऐड करो और डिवाइड बाई टू करो। क्या लगता है ये दोनों सेम है? नहीं है। जो अब स्मार्टली ऑब्जर्व कर लिए हो तो कह दिए that L H S is not R H S, ठीक है। और जो स्मार्टली ऑब्जर्व नहीं कर पाए उनको मैं बता देता हूँ why it is not equal. तो यहाँ पर आप काम करो, फोर से मल्टीप्लाई करो थ्रू आउट, है ना। पहले तो ये काट दो टू टू, अब टू से कर लो, ये थोड़ा आसान हो जाएगा। So P plus Q plus two R that is equal to two P plus Q plus R. So क्या आपका L H S R H S same है? नहीं है, नहीं है, देयरफॉर नॉट एसोसिएटिव, ठीक है, देयरफॉर नॉट एसोसिएटिव। हेंस यहाँ पर जो आपका ऑप्शन था ना, जो कह रहा था नॉट एसोसिएटिव बट कम्यूटेटिव, वो सही है, ठीक है। तो ये ग्रुपिज्म की कहानी है। वैसे ये ग्रुपिज्म की कहानी कहाँ पर चल जाती है? मैट्रिक्स में आपने देखा होगा matrix addition follows associative property, क्योंकि A plus B plus C is equal to A plus B plus C, कहीं पर भी ग्रुप करो, यानी इसको पहले ग्रुप करके सॉल्व करो, फिर इसके साथ ऐड करो, और यहाँ पर बी प्लस सी को कर रहे हैं तो वो पहले करो, फिर ए को ऐड कर लो, है ना। तो मैट्रिक्स एसोसिएटिव फॉलो करता है, पर यहाँ पर हमारा ये जो कहानी है ना वो एसोसिएटिव फॉलो नहीं कर रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल ये देखो, एक और इंटीग्रेशन से सवाल, पर ये आसान सवाल है अगर आप इसमें वो ट्रिक खोज लिए। सब्सटीट्यूशन से सॉल्व होगा। वैसे ये हिंट भी दे रहा है, मस्त ऑप्शन में देखो ना, अगर x का पावर फाइव को सब्सटीट्यूट किया t तो कोई बेनिफिट होगा? नहीं होगा सर जी। क्यों नहीं होगा? क्योंकि फाइव इंटू एक्स का power four that is equal to D T, वो x का पावर फोर का क्या करे। हाँ फिर देखो ऑप्शन में कुछ x का पावर फाइव बाई टू भी कह रहे हैं, जरा उसको अगर t सब्सटीट्यूट करो तो देखो क्या हो रहा है। हाँ सर जी न्यूमरेटर वाला डी टी में हो रहा है, अब तो ये आसान सा सवाल हो गया, इसलिए तीस सेकेंड काफ़ी है। समझ में आया कैसे एग्जाम में आपको सोचना है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। अब वो क्यों है, सोल्यूशन पर फोकस करना कि हम रीराइट करेंगे इंटीग्रेशन को कुछ इस प्रकार से, x का power three by two d x divide by root one plus x का पावर फाइव है ना, मैं नहीं लिख रहा, मैं चाहता हूँ कि इस वाले वर्जन में लिखा जाए। अब इस वाले वर्जन में लिखना हो तो क्या मैं कह सकता हूँ x का power five by two the whole square, देखो देखो यही तो है ना x का पावर फाइव, ताकि मैं फर्दर कह सकूँ कि अब खुशी खुशी x का पावर फाइव बाई टू को हम t कहेंगे, डिफ्रेंशिएट करो on both the side, so five by two x का power five by two minus one d x that is equal to d t, so ये जो x का power three by two d x है वो हो जाएगा two by five d t, right. तो अब हमारा इंटीग्रेशन अपडेट हो सकता है कुछ इस प्रकार से। हम कहेंगे, अब ध्यान से देखना क्या कहेंगे हम, हम कहेंगे this is equal to numerator हमारा हो गया डी टी, डिनोमिनेटर हो गया root one plus T square. अच्छा वो टू बाई फाइव तो मैं तो मिस ही कर दिया, टू बाई फाइव भी लिखना है, ध्यान से देखो एक्स का power three by two d x क्या है, two by five d t, so two by five भी आएगा। अब ये तो इजी हो गया integration, so two by five constant बाहर, ये तो स्टैंडर्ड फॉर्मेट का है, integral one upon root a square plus t square form, जिसका आंसर क्या होता है log of यहाँ पर t प्लस डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर क्या है, root one plus T square, ठीक है, और ये हमारा प्लस सी क्योंकि इनडेफिनाइट इंटीग्रेशन है। कहानी खत्म नहीं होती है बिकॉज सब्सटीट्यूशन किया था तो अब रीसब्सटीट्यूशन की बारी, तो t की जगह हमको वो रखना है जो हमने सब्सटीट्यूट किया था। क्या सब्सटीट्यूट किया था, x का power five by two, so root one plus x का पावर फाइव बाई टू का स्क्वायर यानी x का पावर फाइव, ठीक है जी, और ये है प्लस सी। अगर आप चेक करो अब तो कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन डी सही है ना, yes option D is correct, easy. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 15, बहुत ही बेहतरीन tough question of the whole section. Yes, the number of solution of the matrix equation A square is equal to this thing is what, less than 2, no solution, more than 2, exactly 2। क्या लगता है आपको? अब सर जी आपने टफ कहा है तो कुछ तो बात होगी जी इसमें। हाँ जी बात तो है, ठीक है। ए मैट्रिक्स आपका आप मान लो ए बी सी डी, ये एलिमेंट्स है, चार एलिमेंट्स है, सोल्यूशन निकालना है, ठीक है। सो इक्वेट करो, A square is equal to one one two three, चार इक्वेशन बनाओ, चार अननोन चार इक्वेशन पर्याप्त है सॉल्व करने के लिए। हाँ सर जी वैसे तो है बट फिर सर जी मेहनत भी बहुत है, तो फिर स्मार्ट अप्रोच अगर आप लगाओगे तो आंसर आ जाएगा। ज़्यादा सॉल्व नहीं करना है, थोड़ा सा अगर आप वहाँ पर स्मार्ट बन गए ना तो दिख जाएगा कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है।